अजय नमस्कार दोस्तो मेरा नम अतूल और यह है Realme 6 दोस्तो आपको पता हो कि यह से आप हम्स्रेंड पे लेट में स्वाइप करते हो तो आपको यहां पर स्मार्ट अशिस्टेंड मिल जाता है दोस्तो आप स्मार्ट असिस्टेंड में बहुत सारे फीचर से आपर यूज कर करके रखा हुआ यह शेप i range कार्णा तो आपको सेटिंग मजाना है और आपको मेनेज करना यहWe are इसको आपको उपर रखना है, वेधर के उपर दो आप उपर लिजये अगर कोई केलेंडर में कोई एवेंट्से करते हो, तो आपको यहां पे स्मार्ट इस्तन में दिखाया जाता है, अगर आपको ओनलार करते हो, उसके स्टेटस है आपको Smart Assistant में दिखा जाता है Flipcard से या अमेजों से वो भी आपको दिखा जाता है आप यहाँ पर 4U और बाद में सब्सक्राइब में जो जो सब्सक्राइब किया है वो आपको दिखा जाता है पिर Quick Function जो भी आपने सब्सक्राइब किया होगा जो नहीं किया होगा सब्सक्राइब ऐसे दिखा दिया जाएगा अपको उसे क्लिक करना है ताकि ओसब्सक्राइब हो जाए और वो आपको दिखाया जाए Smart Assistant बार में लाइफ में अलग होता है, ट्रावेल में अलग होता है convenience में अलब होता है और यह सभी subscribe में आ जाते हैं तो मैंने सारे subscribe करके रखे game के अलबा तो सारे अभी मुझे smart instant में मिल जाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे आपको step tracker भी मिल जाता है जैसे google convert currency रुपीज से डॉलर में करना हुआ, डॉलर से रुपीज में करना हुआ, card को scan करना हुआ, document को scan करना हुआ, photo को translate करना हुआ, camera, selfie ऐसी आप यहाँ पे बहुत सारे shortcuts है, यहाँ पे आप add कर सकते हो, settings बजाके यहाँ पे आप 10 तरीके से, मतलब 10 shortcuts यहाँ पे add कर सकते हो, remove करने के लिए यहाँ पे जो minus का sign होता है, rate sign उस पे click किजिए तो निकल जाएगा, अगर आपको और दो चीजे रखनी है, और चार ची सकते हो, आपको यहाँ पे favorite contact में मिल जाता है, मतलब आपको मानलो, अगर आप बार बर किसी contact को call करते हो, तो आपको dial open करके call number dial करके उसे करना नहीं है, आपको shortcut तरीके से करना तो आप कर सकते हो, आपको यहाँ पे add किया हुआ एक account मेंने, अगर आपको दुसरा भी करना है तो add किजिए, और आप इस तरीके से contacts को add कर सकते हो, फेवरेट contact में तो आपको just click करना है, इसके बाद आपको call करना है, यहाँ पे आपको dial pad में जाके number dial करनी के ज़रूद नहीं है, यहाँ पे आपको weather, जो degree Celsius में आपको tap man दिखाया जाता है, यहाँ पे temperature, आपको यहाँ दिखाया जाते है, आपको download करने हो, तो आप यहाँ से download कर सकते हो, तो इस चीज़े आपको यहाँ पे smart assistant में मिल जाती है, तो आपको इसे access कैसे करना है, आपको home screen में जाके swipe करते हो, तब आप इने access कर सकते हो, आपको यहाँ पे भी दिखाया जाता है, जो shortcut से आपको यहा धन्यवाद दूस्तो